नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल ज्ञान पे। साथियों, बिहार शिक्षक भर्ती अभी जो बीपीएससी के माध्यम से चल रही है, bpsc tre 2.0, उसको लेकर एक बड़ी अपडेट आई है। साथियों, आपको बता दें कि अभी शिक्षा विभाग की ओर से या कहे तो बीपीएससी आयोग की ओर से दो बड़ी नोटिस पब्लिश की गई है। अब नोटिस क्या चीज़ के बारे में है, जैसा कि आपके सामने थंबनेल पर दिख रहा है, NIOS अभ्यर्थियों को लेकर है। साथियों, जो अभ्यर्थी NIOS से डीएलएड किए हैं और शिक्षक भर्ती में भाग लिए हैं, उसके लिए कहीं न कहीं यह बुरी खबर होगी। साथियों, इस वीडियो में हम एक एक करके आपको एनालिसिस करेंगे उस लेटर के ऊपर, और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा ताकि आपको कंप्लीट जानकारी मिल सके। साथियों, आपको बता दें कि इसके साथ ही एक और लेटर पब्लिश किया जाता है आज, मतलब 18 दिसंबर को, जिसमें बताया जाता है कि भाषा अर्हता जो है उसमें क्वालिफाई करना कोई ज़रूरी नहीं है। मतलब आपको पता है कि 30 नंबर का आपका भाषा अर्हता का एग्जाम था, उसमें कई ऐसे अभ्यर्थी थे जो भाषा में क्वालिफाई नहीं हो रहे थे, लेकिन अभी बीपीएससी के द्वारा एक अहम फैसला लिया गया और उस अहम फैसले में यह तय किया गया कि 9 मार्क्स जो लाना था भाषा अर्हता में, उसको हटाया जाता है। अब किसके लिए हटाया गया है, हम इस वीडियो में बात करेंगे, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। हम स्टार्ट करते हैं सबसे बड़ी लेटर अभी की जो है विभिन्न तरह से अभी सोशल मीडिया पे फैला हुआ है। हम एक एक करके बताते हैं, विभिन्न तरह का भ्रामक खबर फैलाए जा रहे हैं। साथियों देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग, आयोग बीपीएससी के द्वारा एक आवश्यक सूचना पब्लिश किया जाता है। साथियों, इससे पहले थोड़ा सा आप सिनेरियो सुन लीजिए। इससे पहले bpsc tre 1 में एक घटना घटी थी। अब घटना ही हम इसको बोलेंगे। आपको पता होगा कि bpsc tre फर्स्ट में 1 टू 5 से माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अकॉर्डिंग बीएड अभ्यर्थियों को हटा दिया गया था, लेकिन हटाने से पहले ऐसा कोई नोटिस नहीं पब्लिश किया, किया गया था कि बीएड अभ्यर्थियों को हटाया जाता है। बस डायरेक्ट रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया। रिजल्ट के समय ही सारा यह खेलबेल हुआ कि नीचे लिख दिया गया रिजल्ट पब्लिश करने के बाद अगर कोई सुप्रीम कोर्ट का आदेश आता, आता है या अधीनस्थ न्यायालय का, तो रिजल्ट प्रभावी हो सकता है, मतलब बीएड को भी शामिल किया जा सकता है। लेकिन फिलहाल अभी जो जजमेंट है माननीय सुप्रीम कोर्ट का कि बीएड प्राथमिक में शिक्षक नहीं बन सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग बीएड को शामिल नहीं किया गया है। ऐसे में उस समय एक ऑप्शन दिया गया था माननीय सुप्रीम, अ, कोर्ट के आदेश के अकॉर्डिंग, है ना, बीपीएससी भी पालन की, लेकिन बीपीएससी के द्वारा एक मौका दिया गया अभ्यर्थियों को कि जो अभ्यर्थी 1 टू 5 में शिक्षक बनने जा रहे हैं और बीपीएससी का एग्जाम दिए हैं, उसके पास दोनों डिग्री है, बीएड का भी है और डीएलएड का भी है, लेकिन वे अभ्यर्थी क्या किए हैं, 1 टू 5 का फॉर्म फिलअप करने समय में अपना बीएड का डिग्री लगा दिए हैं। ऐसे में उन अभ्यर्थियों को बीच में ही मतलब रिजल्ट देने से पहले डिग्री को स्विच करने का ऑप्शन दिया गया था, मतलब बदलने का ऑप्शन दिया गया था। मतलब जिसके पास डीएलएड का भी डिग्री है, बीएड का भी डिग्री है, तो आप वन टू फाइव में डीएलएड का डिग्री लगा लीजिए। तो ऐसे में सभी अभ्यर्थी लगाए थे, लगभग दस हज़ार अभ्यर्थी ऐसे थे जिसके पास डीएलएड का और बीएड का दोनों का डिग्री था, तो वह बीएड को हटाकर डीएलएड लगा दिए थे। ऐसे में उन अभ्यर्थियों का भी रिजल्ट दिया गया और वे आज शिक्षक के पद पर कार्यरत है। ऐसे में साथियों आपको बता दें कि सेम कंडीशन आपको अभी है, हम आपको डायरेक्ट वे में नहीं बताएंगे, आप खुद बुद्धिमान हैं, खुद दिमाग लगा सकते हैं। अब हम चलिए पढ़ते हैं इस लेटर को। चलिए देखिए, विज्ञापन संख्या सत्ताईस बटे दो हज़ार तेईस जो कि bpsc tre 2.0 का विज्ञापन संख्या है। विद्यालय अध्यापक प्रतियोगिता परीक्षा के वर्ग 6 टू 8 के अध्यापक पद के नियुक्त के लिए जिन अभ्यर्थियों द्वारा NIOS के माध्यम से डीएलएड के प्रशिक्षण योग्यता के आधार पर आवेदन किया गया है एवं वे बीएड का प्रमाण पत्र भी धारित करते हैं, तो वैसे अभ्यर्थी यदि चाहे तो बीएड के प्रशैक्षणिक योग्यता का भी चयन कर सकते हैं। इसके लिए आपको अभ्यर्थी को दिया गया है डेट उन्नीस बारह दो हज़ार तेईस से बीस बारह दो हज़ार तेईस तक यह डेट दिया जाता है आपको। इसमें आपको करना क्या है, आपको आयोग के वेबसाइट पर जाना है। आयोग के वेबसाइट पर जब आप, आप जाएंगे तो अपना यूज़र नेम और पासवर्ड सिंपली लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड पर है ना बीएड की विवरणी है ना देना सुनिश्चित करें। ऐसा करके कुछ ऑप्शन होगा उसको आप भर सकते हैं, मतलब अपना बीएड का विवरण दे सकते हैं। लेकिन साथियों आप इसको थोड़ा सा इस व्यू से भी देखिए, यहाँ पर वन टू फाइव में तो बीएड वैलिड है ही नहीं, है ना। जो अभ्यर्थी डीएलएड से अपना सिक्स टू एट का फॉर्म फिलअप किए हैं, है ना, मतलब बीएड नहीं किए हैं, है ना, और सिक्स टू एट का फॉर्म फिलअप किए हैं, ग्रेजुएशन के साथ जो अभ्यर्थी डीएलएड करते हैं वे सिक्स टू एट का फॉर्म फिलअप करते हैं। अगर इस कंडीशन में उसके पास बीएड का भी डिग्री है, अगर वे डीएलएड लगा दिए हैं तो उसको बीएड लगाने का ऑप्शन दिया गया। अब यह क्यों दिया गया है, सबसे बड़ी बात यह है साथियों, यह क्यों का जवाब अगर आप खुद से लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा आप थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हैं कि आखिर डीएलएड जब वैलिड है, अगर कोई ऐसा नोटिस नहीं पब्लिश किया गया कि डीएलएड को हटाया जा रहा है, एनएस डीएलएड को, तो उसमें बीएड को स्विच करने का ऑप्शन क्यों दिया जा रहा है। चलिए हम यह पॉइंट भी नहीं लेते हैं, हम अगला पॉइंट लेते हैं। आप दूसरे एंगल से सोचिए थोड़ा सा, इसमें ऐसे भी अभ्यर्थी होंगे जो सिक्स टू एट का फॉर्म फिलअप किए होंगे, जो NIOS से नहीं वह रेगुलर से डीएलएड किए होंगे, रेगुलर से डीएलएड किए होंगे, उसके लिए यह लेटर नहीं है। केवल ऐसे अभ्यर्थी जो NIOS से डीएलएड किए हैं उसको बीएड मतलब जो है अगर उसके पास बीएड का भी डिग्री है तो आप अपना उसमें डिग्री स्विच कर सकते हैं, अपना विवरणी उसमें दे सकते हैं, मतलब बीएड लगा सकते हैं। लेकिन ऐसा रेगुलर अभ्यर्थियों के लिए नहीं कहा गया है। ऐसा क्यों नहीं कहा गया है, आप खुद समझ सकते हैं। लेकिन साथियों, हम अगर डायरेक्ट व्यू में बोल देते हैं तो अभ्यर्थियों को बुरा लग जाता है। बहुत सारे अभ्यर्थी कमेंट करते हैं कि सर आप गलत बोल रहे हैं कि कहीं पर हटाने की बात नहीं की जा रही है। इस वीडियो में हम बिल्कुल हटाने की बात नहीं करेंगे, लेकिन आप खुद सोच सकते हैं कि हटाया जाएगा या नहीं जाएगा। देख सकते हैं यह आज का लेटर है और बिहार लोक सेवा आयोग पटना के द्वारा पब्लिश किया गया है। लेकिन साथियों, अगर हमसे पूछिएगा, है ना, तो हम डायरेक्ट बता दें आपको कि NIOS डीएलएड वाले को नहीं रखा जाएगा बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 में। हालांकि इसका क्राइटेरिया था कि ये 2017 का एक डेट पब्लिश किया गया था माननीय सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में कि I think दस आठ दो हज़ार सत्रह था, दस आठ दो हज़ार सत्रह, मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन इसी के इर्द गिर्द में है। अगर इससे पहले अगर कोई अभ्यर्थी शिक्षक के पद पर कार्यरत हैं, चाहे वह प्राइवेट हो या सरकारी हो, तो उसके अकॉर्डिंग उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, मतलब उसका डिग्री वैलिड होगा। लेकिन अब बीपीएससी इसको किस व्यू से, है ना, आपको रखना चाहेगी नहीं, है ना, वो अलग बात है। अब जब नोटिस आएगी तभी पता चलेगा। लेकिन अब हम आगे बात कर लेते हैं अगला नोटिस पर। जैसा कि आपके सामने दिख रहा है, बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा यह आवश्यक आवश्यक सूचना दिया गया है, जो कि आपको अठारह बारह दो हज़ार तेईस मतलब आज ही पब्लिश किया जाता है। इसमें भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, देख सकते हैं विज्ञापन संख्या सत्ताईस बटे दो हज़ार तेईस में लिखा गया है, अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के उम्मीदवारों को सूचित किया जाता है कि वर्ग वन टू फाइव को छोड़कर, देख सकते हैं यहाँ पर वर्ग वन टू फाइव को छोड़कर अन्य सभी वर्गों के विषयों की परीक्षा भाग एक, मतलब भाषा जो अर्हता के लिए था, केवल केवल क्वालिफाइंग नेचर का, के अंक को शून्य किया जाता है। केवल वर्ग वन टू फाइव के भाग वन भाषा अर्हता के प्राप्तांक को मेधा सूची तैयार करने में प्रयोग किया जाएगा। साथियों, आपने देखा कि वन टू फाइव को छोड़कर जितने भी अभ्यर्थी जो सिक्स से ट्वेल्व तक अप्लाई किए हैं और एग्जाम दिए हैं, उसमें आपको 30 मार्क का क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम था, जो कि भाषा का था, हिंदी इंग्लिश दोनों इंक्लूड था। इसमें आपको 30 परसेंट मतलब 9 के करीब मार्क लाना था, आपको 9 मार्क लाना था। इस मार्क को लाना अब ज़रूरी नहीं है। अगर आप इसमें 8 मार्क भी लाते हैं तो आप सिलेक्शन में, है ना, नहीं छटेंगे। अगर अभी से पहले ऐसा प्रोसेस था, अगर आप 9 मार्क नहीं लाते हैं तो आपको निश्चित रूप से आगे मतलब रिजल्ट आपका प्रभावी होगा उससे। लेकिन अभी इसको क्या किया गया, अभी शून्य कर दिया गया, मतलब आप जीरो मार्क भी लाते हैं ना, इसमें जीरो मार्क भी लाते हैं इसमें, तो निश्चित रूप से आपको अगर आपका अगर रिजल्ट हो रहा है तो आपके रिजल्ट को बाधित नहीं किया जाएगा। साथियों, यह जानकारी थी। लेकिन मैं कहता हूं बीपीएससी से, ऐसा आप क्यों करते हैं, एक बार नियम बनाते हैं, एक बार यहाँ पर हटा देते हैं। जब ऐसा नियम हटाया गया तो केवल वन टू फाइव को छोड़कर क्यों हटाया गया? इसको भी आप इंक्लूड कर लेते इसमें। कहा ये ये दोषी है क्या, है ना, ये अभ्यर्थी दोषी है नहीं है। साथियों इसके पीछे का भी रीज़न बहुत है। सिक्स से सिक्स से ट्वेल्व तक की वैकेंसी बहुत ही अधिक है और आपको पता है कि वन टू फाइव में केवल नौ हज़ार वैकेंसी है। नौ हज़ार वैकेंसी में आ, आपको बता दें कि शिक्षा विभाग के द्वारा जो प्राइमरी टीचर में वैकेंसी दी गई थी, इसमें केवल जनरल सीट पे एक हज़ार अठासी पद था, उसमें बहुत ही कम अभ्यर्थी फॉर्म भरे हैं। लेकिन जो अभ्यर्थी फॉर्म भरे हैं उसके लिए भी तो अन्याय नहीं कीजिए, है ना। चलिए, जो भी नोटिस है वह नोटिस है, आपके नोटिस को हम सलाम करते हैं, है ना, लेकिन आप लोग भी मानिएगा, है ना। चलिए साथियों, आ, मैं आशा करता हूँ कि आज के टॉपिक पर हम विशेष चर्चा कर दिए और आपको भी समझ में आया होगा। और आज की वीडियो को हम यहाँ बंद करते हैं। तो तक thanks for watching. Video में तक बने तो।